ओम गण गणपते नमः, ओम नमः शिवाय। मेरे यूट्यूब चैनल देखने वाले सभी दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और आज मैं आपके पास जो वीडियो लेके आई हूँ, एक तो मैं लेके आई हूँ सूर्य ग्रहण के ऊपर, दूसरा जो लोग ब्राह्मण होके भी श्राद्ध नहीं करते या श्राद्ध के नियमों को नहीं जानते, उनके साथ कैसी दुर्घटनाएं होती हैं और कैसी घटनाएं घटती हैं, ये मैं आपको आज बताऊंगी। सबसे पहले मैं आपको सूर्य ग्रहण के बारे में बताऊंगी। अब बहुत से दर्शकों का ये मेरे पास फोन आया था कि माँ क्या भारत में सूर्य ग्रहण नहीं लग रहा तो क्या हम दान कर सकते हैं या नहीं कर सकते। आप दान तो अवश्य कर सकते हैं, क्योंकि देखो उस दिन का जो ग्रहों की युति है वो ग्रहण वाली युति है। अगर सूर्य ग्रहण यहाँ नहीं दिख रहा तो उसका प्रकोप हमारे पर नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर हम उसका दान कर देते हैं और अगर हम उसका जाप कर लेते हैं, अपने इष्ट को मना लेते हैं, तो वह कार्य बहुत शुद्ध और सोने पे सुहागा होगा। अब जो भी दर्शक है वह गेहूं, गुड़, तांबा अपनी यथाशक्ति के हिसाब से ग्रहण के बाद आप दान कर सकते हैं। जैसे चौदह तारीख को लगेगा तो चौदह तारीख की शाम को या पंद्रह की सुबह को आप दान कर सकते हैं। अमावस्या का दिन है और हस्त नक्षत्र उस दिन होगा चौदह तारीख को, और ग्रहण का हमारे भारत में उसका कोई भी प्रकोप नहीं पड़ेगा। लेकिन काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से अगर आप देखते हो तो सातवें घर में मंगल, सूर्य और केतु की युति होगी। शुक्र सूर्य की राशि में है, सूर्य शुक्र की राशि में नीच का होके आए। कि जो यह युति बन रही है, जैसे पीछे मेरी वीडियो में बताया था कि अगजनी की बहुत सी घटनाएं आपको देखने को मिलेंगी। आपने देखा बॉम्बे में भी आग लगी दवाई की फैक्ट्री में, अमृतसर में भी आग लगी, कानपुर में कपड़े की फैक्ट्री में आग लगी और बॉम्बे में कुछ हॉस्पिटल में मरीजों की मृत्यु हुई। तो जब तक ये मंगल, केतु और सूर्य की युति बनेगी तो अग्नि की भी बहुत सी संभावनाएं आपको और भी देखने को मिलेंगी। आप प्रिकॉशन कीजिए अपने घर में, अपने जो भी आपके बिजली के मीटर हैं या जो भी चीज है, आप उनका देखिए कि कहीं आपका शॉर्ट सर्किट तो नहीं हो रहा, और आप उससे बचने की कोशिश कीजिए। यह तो हुआ सूर्य ग्रहण का। अब भी KHAPPAR YOG चल रहा है और तेईस अक्टूबर के बाद यह KHAPPAR YOG और भी कठिन परिस्थिति को लेके आएगा। अब आप देखिए, ऐसी क्यों वो बनती हैं? क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में जब ये कोरोना का वायरस फैला था तो आपने देखा कि लोगों की कैसे त्राहिमा त्राहिमा करके मृत्यु हुई और लोग अपने घर वालों को अग्नि भी नहीं दे पाए। तो कुछ ऐसी घटना है खप्पर की, जो मां काली का खप्पर चला है तेईस अक्टूबर के बाद, इसका प्रकोप तीन महीने के लिए कष्टकारक होगा, जिसमें हम भूकंप भी देख सकते हैं, जल प्रलय भी देख सकते हैं, जैसे अभी सिक्किम का हुआ हुआ है, और और भी कई जगह पे ऐसी आपदाएं आ सकती। तो आप लोग जितना जाप, मंत्र, दान, पुण्य कर सकते हैं आप कीजिए, और अपने ऊपर जो कष्ट है उसका निवारण आपके मंत्र जाप से होगा। अब जो जिन लोगों ने श्राद्ध अपनी मतलब मालूम होते हुए भी, ब्राह्मण कुल के होते हुए भी, शास्त्रीय परिवार के होते हुए भी, उन्होंने अपने सैर सपाटे को देख के और पितरों को पीछे रख दिया, क्योंकि अभी तो वो जो ब्राह्मण कुल का व्यक्ति है उसकी तो जब जन्म हुआ उसके जो उसके ग्रह थे वो उसको लाभ और हानि देंगे, ठीक है। और जो उनके पुत्र के आगे पीढ़ी होगी, जो अभी ये श्राद्ध नहीं हुआ या वो नहीं कर रहे, तो आप ये सोचिए कि आने वाले संतान के लिए, कुल दीपकों के लिए वह कांटे बो के जा रहे हैं। कहने को तो हमें बोलते हैं कि हमने कोई ऐसा काम नहीं किया, हमारे घर में ऐसे क्यों हो रहा है, पुत्री ने ऐसा क्यों किया या हमारे पुत्र ने ऐसा क्यों किया। कुछ तो प्रकोप होगा ना पीछे का, जिसको आप लोग या आपके परिवार में उसको भुगत रहे हैं। अब आज के दिन या कल के दिन या परसों के दिन जो भी उनके घर में श्राद्ध है, आप समझिए पितर तो इन्हीं पंद्रह दिनों में आते हैं, साल में एक बार, घूमना फिरना तो सारी जिंदगी होता है। अब आप सोचिए, मैं घर में बैठी हूं, हमारे लिए किसने अरदास की, वो अरदास हमारे पास आ गई, तो मैं कितना बगलामुखी का धन्यवाद करूंगी, कितना मैं उसका thanks करूंगी जिसने मेरे लिए ये कार्य किया। भगवान उसको और उसके परिवार को और उनके बच्चों को और उनके पोता पोतियों को आगे तक के लिए मैं कहती हूं कि उनका बहुत लाभ और उनके लिए शुभ कारक हो। जो हमारे लिए घर बैठे हमारे लिए सोचते हैं, हमें मालूम भी नहीं होता, और आप अपने बच्चों के लिए खुद ही कांटे बो के जा रहे हो। फिर कहने में क्या आता है कि जी हम जहां जा रहे हैं वहां पे हम श्राद्ध कर लेंगे। और तुम ब्राह्मण परिवार के हो, तुम्हारे पिता की, तुम्हारे माता की मृत्यु आपके इस घर में हुई है। दीपक, दान, पुण्य आपके घर से निकलना चाहिए। श्राद्ध का जो भी सामान होता है हमारे घर से निकलता है।
तो आपने तो अपने पितरों को ही नाराज करके भेज दिया। कितने बड़े कष्ट की बात है। जबकि मैं वीडियो बनाती हूं और समय समय पे बताती हूं हमें श्राद्ध कैसे करने चाहिए, कौन सी तिथि पे करने चाहिए। तो जो हमारे पितर अगर औलाद मांगते हैं किसके लिए, कोई हमें कोई पीछे तर्पण करने वाला हो, अगर वो ऐसे ही रुष्ट होकर चले जाएंगे, कितना बड़ा प्रकोप आपके घर पे आगे के लिए आए, ये आप लोग खुद देखोगे, गुरु माँ नहीं देखेगी, आप खुद देखोगे कि हमने क्या संकट किया, हमने क्या त्रुटि की जिसके ऊपर हमारे पितर हमारे से नाराज हो गए। अब उन पितरों का आपके साथ कोई ऐसा लेना देना नहीं होता कि वो आपके लिए आपके पिता हैं या माता हैं तो आपको वो प्यार करेंगे या ये करेंगे। वो इस वक्त सूक्ष्म आत्मा है। अगर वो सूक्ष्म आत्मा पृथ्वी पे उतर के आई है और अपने घर के द्वार पे खड़ी है और उसको तर्पण करने वाला कोई नहीं है, उनके ब्राह्मण को या गाय को या श्वान को या पंछियों को या कुत्ते को या आ, किसी को भी अगर वो भोजन नहीं जा रहा घर से, तो पितर कितने रुष्ट होते हैं। और ये पितरों का दोष, मेरे पास कई पत्रियां आती हैं, वो कहते हैं हमने तो कुछ ऐसा कर्म किया ही नहीं।